हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दुर्गेश है और आज हम इस Video में देखने वाले हैं अपने tic tac toe series का जो हम लोग गेम बना रहे थे उसका draw logic. तो हम लोग आज क्या करेंगे, हमने अभी तक क्या किया था, हम लोगों ने विनिंग लॉजिक कंप्लीट कर लिया था। विनिंग लॉजिक कंप्लीट मतलब हमारे गेम में दोनों प्लेयर्स जीत तो रहे हैं जीरो एंड वन, बट जब गेम ड्रॉ हो रहा है तो हमारा जो गेम है वो डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है कि बंदा ना जीरो जीता ना वन जीता। तो हम लोग आज करेंगे क्या, draw logic करेंगे इस Video में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि अभी तक हम लोग कहाँ पे पहुँचे हैं और कहाँ तक हम लोगों ने गेम को कंप्लीट किया था। तो हम लोग क्या करते हैं कि प्ले बटन पे क्लिक करते हैं और हम लोग अपना गेम को प्ले अपने गेम को प्ले कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा गेम का इंस्टेंस लॉन्च है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार विन करके देखता हूँ। तो सबसे पहले मैं ज़ीरो वन ज़ीरो वन एंड इधर चलूँगा ज़ीरो, तो होगा क्या, यहाँ से ज़ीरो विन हो जाएगा। तो जैसे मैं ज़ीरो क्लिक करूँगा हमें एक मैसेज मिलेगा मिलेगा player zero has won the game. तो ये बेसिकली तुरंत यहीं पे मैसेज मिल नहीं मिल रहा है क्योंकि ये मैसेज हमारे सेकंड स्क्रीन में मिल रहा है जिस पे मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा हूँ। तो जब भी मैंने ज़ीरो क्लिक किया तो ये सेकंड स्क्रीन पे मिल रहा है, बट हमें मैसेज मिल रहा है player zero has won the game. इसका मतलब हमारा विनिंग वाला लॉजिक चल रहा है। अगर आप ओके करोगे तो ये आपसे पूछेगा do you want to play more. अगर आप यस करोगे तो मेरे सेकंड स्क्रीन पे ओपन हो जा रहा है, तो मैं इसको खींच के इस पे ला रहा हूँ। मैं ज़ीरो यहाँ ज़ीरो वन फिर ज़ीरो वन फिर ज़ीरो वन एंड फिर ज़ीरो एंड वन एंड फिर ज़ीरो। तो यहाँ पे देखिए हमने ड्रॉ कर दिया गेम। अब ड्रॉ हो गया तो हमारे सिस्टम को बता देना चाहिए था कि गेम ड्रॉ हो गया है, हमारे इस गेम लॉजिक को बता देना चाहिए था, बट हमारा जो लॉजिक है वो गेम ड्रॉ को डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है। अभी सिर्फ विनिंग लॉजिक है। तो अगर कोई बंदा जीत रहा है ज़ीरो या फिर वन तो हमारा गेम बता दे रहा है, बट हमारा जब गेम ड्रॉ हो रहा है तो हमें पता नहीं चल रहा है। यहाँ पे मैसेज आना चाहिए it's draw. फिर से जब ड्रॉ पे क्लिक करना चाहिए तो ओके करना चाहिए, तो हम लोग को आ, हम लोग को मैसेज देना पड़ेगा कि do you want to play more. तो चलिए हम लोग समझते हैं कि इस गेम को ड्रॉ कैसे करेंगे और फिर उसको लॉजिक को इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को कुछ चीज़ें समझनी पड़ेंगी। सबसे पहले ये हमारा यहाँ पे ये हमारा बोर्ड है और बोर्ड में जो बटन्स हैं उनकी मैंने इंडेक्सिंग कर दी है zero one two three four five six seven eight. और ये इंडेक्सिंग जो इंडेक्स है वो मैप है हमारे इस वाले इंडेक्स है ज़ीरो से यहाँ पे, ये ज़ीरो मैप है इस वाले। इसका मतलब अगर बंदा यहाँ पे वन चल देता है तो इसने ज़ीरोथ बटन पे चला तो मैं ज़ीरो पे टू की जगह वन कर दूंगा। और यहाँ पे अब ज़ीरोथ बटन पे टू नहीं है वन है, इसका मतलब ज़ीरोथ वाली बटन पे कोई बंदा चल दिया। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ zero, that means oneth button पे इस समय ज़ीरो आ गया। अगर सेकंड पे वन करूँगा that means second button पे वन आ गया। इसका मतलब कि जो ये पूरी मैपिंग है हमारे टिक टैक टो की वो इस गेम चांसेस वाले एरे से है। और गेम ड्रॉ कब होगा, जब ड्रॉ तब होगा जब सारे पोजीशन पे या तो जीरो चल दे या वन चल दे और कोई विनर भी ना हो। इसका मतलब सारी पोजीशन भी फिल हो गई हैं और सारी पोजीशन जब फिल हो जाएंगी तो होगा क्या होगा क्या इस एरे में हर जगह जहाँ जहाँ दो है वहाँ वहाँ पे या तो जीरो होगा या वन होगा या जीरो होगा या वन होगा या जीरो होगा या वन होगा। That means अगर हमें इस गेम चांसेस वाले एरे में एक भी जीरो नहीं मिल रहा है उस केस में गेम ड्रॉ हो चुका है। अगर इस एरे में इस एरे में एक भी जीरो नहीं मिल रहा है, इस एरे में एक भी जीरो नहीं मिल रहा है, अगर एक भी जीरो नहीं है और कोई जीता भी नहीं है, that means game क्या हो गया, ड्रॉ हो गया। तो हमें करना क्या पड़ेगा, हमें सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, विनिंग लॉजिक चेक किया, विनिंग लॉजिक चेक किया। अब अगर कोई विनर नहीं मिला तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ ड्रॉ लॉजिक चेक करेंगे। ड्रॉ लॉजिक कैसे लगाएंगे, हम लोग यही चेक करेंगे कि गेम अभी चल भी रहा है और कोई विनर भी नहीं है और इस गेम चांसेस में एक भी दो भी नहीं है, एक भी टूज नहीं है पोजीशन पे, that means all positions are already occupied. उस केस में गेम ड्रॉ हो चुका है। तो एक काम करेंगे कैसे, ध्यान से देखेंगे, हम विनिंग लॉजिक तो चेक कर चुके हैं, ड्रॉ हम उसके नीचे आके चेक करेंगे। चेक करने के लिए क्या करेंगे मैं आपको समझाता हूँ कि चेक कैसे करेंगे। तो मैं क्या करूंगा, एक काउंटर ले लूंगा, see winning position winning logic के नीचे, और काउंटर में बेसिकली करूंगा क्या, इस एरे में काउंट करूंगा टूज, और इन केस ऐसा हुआ कि इसमें एक भी मुझे टू नहीं मिले तो मैं क्या कर दूंगा, गेम को ड्रॉ कर दूंगा। That's it, इतना सिंपल लॉजिक है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, नेटबीन्स में चलते हैं और हम लोग ये लॉजिक इंप्लीमेंट करते हैं। हम लोग क्या गेम विनिंग लॉजिक को चेक करने के बाद हम लोग ड्रॉ लॉजिक चेक करेंगे। That means हम लोग काउंट करेंगे इसमें टूज, अगर एक भी टूज नहीं मिला, कोई विनर भी नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, ड्रॉ प्ले ड्रॉ मैसेज दे देंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास हमारे पास यहाँ पे नेटबीन्स है और हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक वेरिएबल बना लेंगे गेम को ट्रैक करने के लिए कि गेम ओवर हो गया कि अभी चल रहा है। तो हम यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेंगे बुलियन टाइप का, गेम ओवर, और by default false. By default false का मतलब होता है कि अभी जब इसकी वैल्यू फॉल्स है इसका मतलब गेम अभी चल रहा है। और मैं क्या करूँगा सबसे पहले, क्योंकि जैसे ही आप कोई भी बटन क्लिक करोगे फंक्शन कॉल होगा, ये एक्शन परफॉर्म, वो सबसे पहले करंट बटन निकालेगा, करंट बटन का नाम निकालेगा और उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा। और मैं कुछ भी चेक करने से पहले, इसके नीचे का कुछ भी काम करने से पहले मैं यहाँ पे चेक कर लूंगा if game over, अगर गेम ओवर की वैल्यू ट्रू है, इसका मतलब गेम ओवर हो चुका है, उसके बाद उसने बटन क्लिक किए, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं game over is double equal to, या आप डायरेक्ट भी कर दोगे तब भी ये ट्रू के लिए चेक कर लेगा। और अगर गेम ओवर हो चुका है तो मैं यहाँ पे एक मैसेज दे दूंगा J option pane, J option pane dot show message dialog, dot show message dialog, और मैं यहाँ पास करूँगा दिस और मैसेज में दे दूंगा game over, game already over. और मैं क्या करूँगा, क्योंकि अगर गेम ओवर है तो अब नीचे की चीज़ें नहीं चलनी है, तो मैं डायरेक्ट रिटर्न लिख दूंगा। इससे होगा क्या, नीचे की कोई भी चीज़ नहीं चलेगी, यहीं से फंक्शन आपका रिटर्न कर जाएगा, ये सब स्किप कर जाएगा। अगर गेम ओवर है इस मैसेज के बाद रिटर्न कर दें। नेक्स्ट हम लोग अगर गेम ओवर नहीं है तो ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी, और ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी तो ये वाली कंडीशन चलेगी। और अगर ये वाली कंडीशन चलती है इन केस, तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ पे चांसेस चल रहे थे, उसके बाद हम लोग विनर फाइंड कर रहे थे। अब अगर विनर फाइंड हो गया, that means अगर कोई विनर मिल गया, उस केस में हम लोग गेम ओवर को क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे, क्योंकि भैया विनर आपको मिल गया तो गेम ओवर को हम लोग ट्रू कर देंगे, सिंपल सी बात है। जिससे बाई चांस अगर दोबारा कोई चलता है तो गेम ओवर की वैल्यू ट्रू मिले, और ये ऑलरेडी बता दें यहाँ पे गेम ऑलरेडी ओवर। नेक्स्ट अगर मान लीजिए let us suppose ये कंडीशन ट्रू नहीं होती है। अच्छा एक चीज़ और करते हैं, गेम ओवर हो गया, गेम ओवर होने के बाद हम लोग यहाँ पे ब्रेक भी कर देते हैं, या गेम ओवर होने के बाद मैं इस फॉर लूप को ब्रेक करना चाहता हूँ। तो अगर गेम ओवर हो गया तो मैं क्या करूँगा, ब्रेक कर दूंगा, बट ये सारा मैसेज देने के बाद मैं ब्रेक करूँगा, सारा मैसेज देने के बाद ब्रेक कर दूंगा। That means अगर गेम ओवर हो चुका है, विनर मिल चुका है, तो फिर फर्जी का लूप चलाने का कोई मतलब नहीं है। अब अगर विनर मिल गया मुझे तब तो कोई बात ही नहीं है, लूप ब्रेक हो जाएगा। और अगर विनर नहीं मिला तो हम लोग लूप के बाद क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे draw logic, हम लोग draw logic चेक करेंगे, draw logic लगाएंगे। और draw logic कैसे लगाएंगे ध्यान से देखिए, हम लोग को काउंट करना है वही गेम चांसेस वाली एरे में टूज को। तो काउंट करने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक काउंटर ले लूंगा, यहाँ पे एक काउंटर ले लूंगा सी, और उसकी वैल्यू जीरो कर दूंगा। और मैं क्या करूंगा, एक गेम चांसेस से एक एक वैल्यू निकालूंगा, तो फॉर ईच लूप लगाऊंगा मैं, integer x means one value and array का नाम था गेम चांसेस। और मैं चेक करूंगा, ध्यान से देखेंगे सब लोग, मैं क्या करूंगा, इफ अगर x की वैल्यू टू मुझे मिलती है, that means हमें एटलीस्ट वन टू मिल गया है, और मैं क्या करूंगा, काउंटर को इंक्रीज कर दूंगा, और एटलीस्ट एक भी टू मिल गया, इसका मतलब अभी कम से कम एक चांस तो बाकी बाकी है, तो मैं क्या कर दूंगा, ब्रेक कर दूंगा अब। और मैं इसके बाहर आके क्या करूंगा, लगाऊंगा इफ, और मैं कहूंगा अगर c की वैल्यू जीरो है, that means c की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब यहाँ पे एक भी टू नहीं मिला, सारे टू क्या है ऑलरेडी, सारे टू की जगह जीरो है या वन है, इसका मतलब है कि आपके जो वहाँ पे चांसेस हैं उस पर जीरो ने चल दिया या वन ने चल दिया, कोई भी चांस खाली नहीं है। और साथ ही साथ मैं चेक कर लूँगा एंड कहीं गेम ओवर तो नहीं है, या मैं बोल दूंगा अभी गेम ओवर फॉल्स है, इसका मतलब <clears throat> अगर गेम ओवर हो गया तब इस कंडीशन का कोई मतलब ही नहीं है, जीरो वन कोई ना कोई जीत चुका है, और अगर कोई जीत चुका है तो इस कंडीशन को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो ये तभी कंडीशन चेक होगी जब गेम ओवर फॉल्स होगा, इसका मतलब गेम अभी कंटिन्यूड है। तो मैं ये कंडीशन, ये वाली कंडीशन लगानी बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब अगर इसका मतलब है अगर एक भी टू नहीं है और गेम भी ओवर अभी नहीं हुआ है, that means positions भी सारी फिल हो चुकी हैं, गेम ओवर भी नहीं हुआ है, उस केस में मैं क्या कर दूंगा, यहाँ सिंपली आपको मैसेज देना है जे ऑप्शन पेन से, J option pane dot show message dialog box, और आप नल पास कर देंगे। उसके बाद उसके बाद लिख देंगे it's draw, और ड्रॉ होने के बाद अगर बंदा ओके करता है तो हम लोग एक मैसेज दे देंगे J option pane dot show confirm dialog box, और हम यहाँ पास करेंगे दिस, और यहाँ पे अपना क्वेश्चन लिख देंगे प्ले मोर क्वेश्चन मार्क। ये तीन ऑप्शन देगा, यस, नो और कैंसिल का। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इंटीजर आई में रख लेते हैं, और हम लोग क्या करेंगे, हम चेक करेंगे if I equal to zero है, that means इसने यस पे क्लिक किया है, और हम लोग क्या करेंगे this window को डॉट सेट विजिबिलिटी इसकी हम क्या कर देंगे फॉल्स, और हम लोग एक नई विंडो बना देंगे, नया इंस्टेंस बनाएंगे बना देंगे अपनी गेम का। एल्स if अगर आई की वैल्यू वन है, that means उसने नो नो पे क्लिक किया है, वो खेलना नहीं चाह रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, सिस्टम डॉट एग्जिट कर सकता हूँ, और यहाँ पे कोई स्टेटस कोड पास कर दीजिए। एल्स उसने कैंसिल किया है, मतलब वो कुछ नहीं करना चाह रहा है, तो आप भी यहाँ पे कुछ मत करिए, आपका गेम ऐसे ही स्क्रीन पे दिखा रहेगा। और एक चीज़ आपको और करनी है, अगर it's draw भी हो गया, that means अगर ड्रॉ हो गया और ये सारी मैसेज देने के बाद आप क्या करोगे, ड्रॉ हो चुका है तो आप गेम ओवर को ट्रू कर दोगे सिंपली। That means दोबारा अगर क्लिक भी करता है तो, क्योंकि ड्रॉ हो चुका, गेम ओवर हो चुका, तो गेम ओवर आपको दो केस में करना है, या तो कोई जीत जाता है उस केस में गेम ओवर करना है, या तो आपका ड्रॉ हो जाता है उस केस में ओवर करना है। तो चलिए अब हम लोग टेस्ट करते हैं कि क्या ये हमारा जो लॉजिक है वो चल रहा है। तो पहले से जो प्रोग्राम ओपन है उसको मैं बंद कर देता हूँ, और फिर <clears throat> हम लोग क्या करते हैं, प्रोग्राम को फिर से रन करते हैं, और यहाँ पे हम लोग ड्रॉ करके देखते हैं गेम को। जीरो वन जीरो वन। तो जैसे हमने देखिए ड्रॉ गेम हुआ, अपने आप it's draw आ गया। अब देखिए यहाँ पे कहीं भी कोई जीत नहीं रहा है, इधर से ना इधर से ना इधर से ना इधर से। और मैं यहाँ पे ओके क्लिक करता हूँ तो देखिए प्ले मोर, प्ले मोर पे ये फिर से पूछ रहा है तीन option, yes no okay. Let us suppose हम यस कर देते हैं तो ये क्या करेगा, नया इंस्टेंस लॉन्च कर देगा। और फिर से हम गेम को ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं।
तो यहाँ पे फिर से हमारा गेम ड्रॉ हो गया है और हम लोग फिर से ओके करते हैं तो ये पूछेगा प्ले मोर। अगर नो करेंगे तो प्रोग्राम आपका एग्जिट हो गया, बट अगर आप कैंसिल करेंगे तो आपका प्रोग्राम ओपन है। That means वो बंदा ना दोबारा खेलना चाह रहा है और ना बंद करना चाह रहा है, कैंसिल करना चाह रहा है। That means इसमें कुछ वो एनालाइज करना चाह रहा हूँ मे बी। लेकिन अगर फिर से क्लिक करता है तो यहाँ पे मैसेज आएगा game already over. That means पहले से गेम ओवर हो चुका है, ड्रॉ हो चुका है। हम लोग मैसेज दिखा चुके हैं। ओके करेंगे तो कुछ नहीं होगा क्योंकि हम लोगों ने वहां से रिटर्न कर दिया है। फिर से क्लिक करेंगे, गेम ऑलरेडी ओवर, मतलब ड्रॉ हो चुका है, game already over, game already over, game already over. तो यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग देखा कि हम लोग tic tac toe को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे कि प्लेयर काउंटर लग प्लेयर काउंटर कैसे लगा सकते हैं हम लोग, जिससे कि हमारा काउंटर दिखता रहे कि जीरो कितनी बार जीता है और वन कितनी बार जीता। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए वीडियोस को और।